Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H। दोस्तों BPSC CHAIRMAN SIR की तरफ से दोस्तों एक के बाद एक लगातार दो ट्वीट करके महत्वपूर्ण जानकारियां दी गई है। दोस्तों दोनों ट्वीट उनका दोस्तों अभ्यर्थियों के फेवर में है। बोला गया है कि पूरी समय दिया जाएगा, पूरा समय उन्हें दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देखते हैं उनका ट्वीट क्या है। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। दोस्तों यहाँ पे BPSC chairman Atul Prasad sir की तरफ से ट्वीट किया गया है, I believe TRE candidates have some queries regarding subject combinations, eligibility conditions, certificate validity, prerequisites, etc. उनका कहना है कि टीआरई कैंडिडेट्स हैं, उनके पास कुछ ना कुछ क्यूरीज हैं, कुछ प्रश्न हैं उनके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन था, लेकिन बहुत से लोग विदाउट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाले भी एग्जाम दिए हैं और वेरीफाइड भी अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी वो करवा रहे हैं। दोस्तों इसी को लेकर के शिक्षक अभ्यर्थियों की तरफ से आवाज़ उठाई जा रही थी कि आखिर ऐसे लोगों को जो पात्र ही नहीं थे, एलिजिबल ही नहीं थे, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्यों कराया जा रहा है और इसी पे संज्ञान लिया गया है दोस्तों BPSC CHAIRMAN SIR की तरफ से, और उसी से संबंधित महत्वपूर्ण ट्वीट किया गया है। यदि किन्हीं को इसको लेकर के किसी भी तरह का कोई क्यूरीज हो, एलिजिबिलिटी कंडीशंस को लेकर के, सर्टिफिकेट की बाध्यता को लेकर के, वैलिडिटी को लेकर के, प्री रिक्विसाइट्स एटसेट्रा, कुछ जो शर्तें थी, जो शर्तें हैं, जो आवश्यक शर्तें हैं टीआरई को लेकर के, यदि किसी को कोई इसको लेकर के कोई डाउट है तो वैसी स्थिति में they should first go through the advertisement carefully. ठीक है, सबसे पहले उन्हें एडवर्टाइजमेंट को देखना चाहिए and if still not clear they should contact the education BPSC office for clarifications. तो दोस्तों ये जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाला मुद्दा लगातार गहराता जा रहा है और अभ्यर्थी की तरफ से लगातार सोशल मीडिया पे मांग की जा रही थी कि बहुत से कैंडिडेट हैं जो कि अपेयरिंग में हैं और अपेयरिंग वाले एलिजिबल नहीं हैं, वो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जा रहा है। अब ये बातें बीपीएससी चेयरमैन के पास चला गया है, उनके संज्ञान में है, तो उन्होंने साफ-साफ कहा है कि जो भी कैंडिडेट, जिन जो लोग ये, अ, वहाँ पे लॉजिक दे रहे थे कि हमें मालूम नहीं है कि क्या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा रहे थे, अब साफ साफ BPSC CHAIRMAN SIR की तरफ से उनके लिए कह दिया गया है कि आप एडवर्टाइजमेंट में जा कर के देख लीजिए, आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में, अ, आप आते हैं या नहीं आते हैं, और यदि वहाँ से भी आप क्लियर नहीं हो पा रहे हैं तो आप बीपीएससी ऑफिस या तो फिर शिक्षा विभाग से आप इसको जा कर के क्लेरिफाई कर लीजिए। ये उनके तरफ से पहला ट्वीट है दोस्तों, आ, जिसे हिंदी में देख सकते हैं कि मेरा मानना है कि टीआरई उम्मीदवार के पास विषय संयोजन, पात्रता शर्तें, प्रमाण पत्र वैधता, पूर्व पूर्वापेक्षाओं आदि के संबंध में कुछ प्रश्न हैं, उन्हें पहले विज्ञापन को पढ़ना चाहिए ध्यान से, और यदि अभी भी स्पष्ट नहीं है तो उन्हें स्पष्टीकरण के लिए शिक्षा या बीपीएससी कार्यालय से संपर्क करना चाहिए। दूसरा महत्वपूर्ण ट्वीट उनके तरफ से किया गया दोस्तों, appearing candidate C TET, B D etcetera B Ed candidates in TRE will be provided adequate time As much as possible to furnish results of their exams to prove their eligibility. साफ साफ कह दिया गया है दोस्तों कि जो अपेयरिंग कैंडिडेट हैं, या तो सी एट सी टेट के अपेयरिंग कैंडिडेट्स हैं दोस्तों, बी एड के कुछ अपेयरिंग कैंडिडेट हैं, डी एल एड के अपेयरिंग कैंडिडेट हैं, जिसको लेकर के बार बार बातें की जा रही है। और दोस्तों मैं आप लोग को ये जानकारी दे दूं कि जो डी एल एड के कैंडिडेट्स हैं और अपेयरिंग कैंडिडेट्स हैं, पूरी संभावना है कि 15 सितंबर तक उनका रिजल्ट आ जाएगा। 15 सितंबर तक उनका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। जो डीएलएड कैंडिडेट्स हैं, डीएलएड अपेयरिंग कैंडिडेट्स हैं, उनके तरफ से फ़ोन और मैसेजेज कमेंट्स करके बार बार पूछा जा रहा था कि आखिर हम लोगों के लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाया जा रहा है, और यदि पहले वेरिफिकेशन हो जाएगा, हम लोग का रिजल्ट नहीं आएगा तो हम लोग वंचित रह जाएंगे। तो आप लोगों को मैं आश्वस्त करना चाहता हूं दोस्तों कि बीएसईबी की तरफ से आपका रिजल्ट 15 सितंबर तक जारी करने की बात की जा रही है। आपका रिजल्ट पहले आएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कार्य आपका बाद में होगा दोस्तों। वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले या, या आपका बीपीएससी जो रिजल्ट देगी दोस्तों, उससे पहले आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। इस बात में आप पूरी तरह कंफर्म रहिए। जो भी अपेयरिंग कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो सीटेट वाले हो, डीएलएड वाले हो, बीएड वाले हो, candidates in TRE will be provided adequate time, उन्हें पर्याप्त समय दिया जाएगा दोस्तों। आपसे फॉर्म फिल करवाया गया है, एग्ज़ाम लिया गया है, तो आपके अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रस्तुत करने के लिए भी पूरा समय दिया जाएगा। एज मच एज पॉसिबल, जितना संभव हो सकता है उतना दिया जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि BPSC CHAIRMAN SIR की तरफ से दोस्तों सीटेट से भी बात की गई है कि आखिर सीटेट का रिजल्ट कब दिया जाएगा, और जब सीटेट का रिजल्ट दिया जाएगा दोस्तों उसी के आसपास में आपको बीपीएससी टीआरई का भी रिजल्ट दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों डीएलएड कैंडिडेट, जो अपेयरिंग डीएलएड कैंडिडेट हैं, उनका रिजल्ट भी इसी महीने आने की पूर्ण संभावना है। To furnish results of their exams to prove their eligibility, उनका अपना एलिजिबिलिटी जो है उसको साबित करने का उन्हें पर्याप्त समय दिया जाएगा दोस्तों। यहाँ देख लीजिए, टीआरई में उपस्थित होने वाले सीटेट बीएड कैंडिडेट्स उम्मीदवारों को उनकी पात्रता साबित करने के लिए परीक्षा के परिणाम प्रस्तुत करने के लिए यथासंभव पर्याप्त समय प्रदान किया जाएगा दोस्तों। तो ये महत्वपूर्ण ट्वीट किया गया है दोस्तों BPSC CHAIRMAN SIR की तरफ से, जो कि स्टूडेंट और जो अभ्यर्थी हैं उनके फेवर में ये बातें कही गई हैं। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबसे मैनेज के साथ बने रहें। धन्यवाद।